इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और एंजाइना यानि की हृदय संबंधित सीने में दर्द की रोक थाम करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है। यह ब्लड प्रेश को कम करता है और हृदय के वकलोड को कम करता है जिससे दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद मिलती है। MDPIN 10 टैबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। डोज इस बात पर निर्भर करती है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी कंडीशन कितनी गंभीर है। आप इसे दिन के किसी भी समय भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं। लेकिन इसे हर दिन लगभग एक ही समय पर लेना बहतर है। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर देश मिले हों, तब तक इस दवा को लें। भले ही आपको ठीक लगे, तो भी इस दवा को अपने आप से बंद न करें क्यूंकि उच्छ ब्लड प्रेश के अक्सर कोई लक्षन नहीं होते हैं. अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती बिगर सकती है. नियमित एक्सर साइट से खुद को एक्टिव शामिल हैं. यदि इन दुश प्रभावों में से कोई भी आपको परेशान करता है, तो अपने चिकित सक से परामर्श करें. वे साइड एफेक्ट की रोक थाम करने के या उन्हें कम करने के तरीके बता सकते हैं. पिसे लेने से पहले, अगर आपको लिवर, हिरदय या किड् समबंधी कोई समस्या है, तो डॉक्टर को बताएं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. आप जो भी दवाएं ले रही हैं, उनके बारे में अपने डॉक्टर को बताएं, विशेश पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.